Welcome back दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे कंप्यूटर और जीके से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि कीबोर्ड डिवाइस का एक प्रकार है। तो कीबोर्ड किस प्रकार का डिवाइस है? तो एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है, क्योंकि कीबोर्ड के जरिए हम लोग इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर में इंटर करते हैं, इसीलिए एक प्रकार का इनपुट डिवाइस है। देखिए अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है क्वेश्चन नंबर टू कि एम एस एक्सेल में हाइपरलिंक के लिए शॉर्टकट की कौन सा है? हाइपरलिंक के लिए शॉर्टकट की तो कंट्रोल प्लस के होता है, इसको याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी शॉर्टकट की एम एस वर्ड में स्पेलिंग की जांच करने के लिए उपयोग किया जाता है? एम एस वर्ड में स्पेलिंग की जांच करने के लिए तो एफ सेवन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक दूरस्थ मशीन से एक स्थानीय मशीन पर डेटा डेटा को क्या करना, डेटा को प्राप्त करना क्या कहलाता है? ठीक है, एक दूरस्थ मशीन से एक स्थानीय मशीन पर डेटा प्राप्त करने को क्या कहेंगे? तो डाउनलोडिंग इसका सही आंसर हो जाएगा, डाउनलोडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है विंडोज टास्क बार की डिफ़ॉल्ट स्थिति कहाँ होता है, उपस्थिति। तो देखिए मान लिया कि एक लैपटॉप है, ठीक है, तो जो विंडोज टास्क बार जो होता है वो जस्ट इसका नीचे होता है, ठीक है ना, स्क्रीन का जस्ट नीचे होता है, ये इसका उपस्थिति है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्क्रीन का जस्ट नीचे होना चाहिए, ठीक है। क्या लिखा आंसर कि स्क्रीन के निचले भाग पर होता है टास्क बार। अगला क्वेश्चन देखिए कि ओपन ओपन ऑफिस किस प्रकार का ओपन सोर्स का एक उदाहरण है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। एप्लीकेशन किनको बोलेंगे? एप्लीकेशन बोला जाता है कि स्क्रीन में, ठीक है ना, जो भी डेटा रहता है आ, एक प्रकार का आइकन की तरह, ठीक है ना, वो एक प्रकार का क्या एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, क्लियर है, आइकन की तरह जो शो होता है, जिसके जरिए हम कंप्यूटर में किसी फंक्शन को रन करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि इनपुट और आउटपुट डिवाइस के संदर्भ में एम आई आर का अर्थ क्या है? M I R important question है ये, ठीक है। तो देखिए एम आई आर का अगर अर्थ देखा जाए तो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर, ठीक है, रेग्नि रेग्निशन इसका सही आंसर हो जाएगा, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रेग्निशन। देखिए अगला क्वेश्चन है कि एट बिट का उपयोग करके उत्पन्न किए जा सकने वाले अद्वितीय कोड की कुल संख्या कितनी होती है? अद्वितीय कोड की कुल संख्या पूछ रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अद्वितीय कोड, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा two hundred fifty six, two hundred fifty six अद्वितीय कोड की कुल संख्या। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए कि संग्रहित प्रोग्राम अवधारणा डैश द्वारा पेश की गई थी। तो संग्रहित प्रोग्राम अवधारणा किनके द्वारा पेश की गई थी? तो जॉन वॉन न्यूमैन के जरिए, John von Neumann. Computer network के संबंध में वीपीएन का पूर्ण नाम क्या है? वीपीएन का पूर्ण नाम तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, वीपीएन का full form. Question number next देख लेते हैं। सर्वप्रथम भारत को इंडिया नाम से किसने संबोधित किया था? ठीक है, यहाँ से आपका जीके का क्वेश्चन स्टार्ट होता है, जीके जीएस का क्वेश्चन। तो सर्वप्रथम भारत को इंडिया के नाम से किसे किसने संबोधित किया था? तो यूनानियों ने, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि चावल के साक्ष्य हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो रंगपुर और लोथल से, रंगपुर और लोथल इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इनका थ्री कि वर्धन वंश की राजधानी कहाँ थी? वर्धन वंश की राजधानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्धन वंश की राजधानी हो जाएगा थानेश्वर। क्लियर है। नेक्स्ट है कि मेसोपोटामिया का अर्थ क्या है? मेसोपोटामिया का अर्थ होता है दो नदियों के बीच की भूमि को कहेंगे मेसोपोटामिया। अगला क्वेश्चन है कि चौक का आविष्कार किस काल में हुआ था? चौक का जो आविष्कार है वो किनके काल में, किस काल में हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा नवपाषाण काल में चौक का आविष्कार किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए कि श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? श्रीनगर की स्थापना अशोक ने की, की थी। क्लियर है, अशोक इसका सही आंसर हो जाएगा। तो वितस्ता नदी के तट पर है आपका अशोकनगर। क्लियर है, जहाँ पे श्रीनगर की स्थापना किया गया था। अशोक, अशोक ने जो कि विस्तर वित्त वितस्ता नदी के तट पर जो कि अशोक ने श्रीनगर की स्थापना किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, महावीर के ग्यारहवें शिष्य क्या कहलाते थे? तो गंधर इसका सही आंसर हो जाएगा। महावीर के ग्यारहवें शिष्य गंधर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे अधिक दक्षिणी पुरास्थल कौन सा था? तो दाइमाबाद अहम अहमदनगर राष्ट्र महाराष्ट्र इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, दाइमाबाद अहमदनगर महाराष्ट्र जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे अधिक दक्षिणी पुरास्थल है। नेक्स्ट है होयसल वंश की राजधानी क्या थी? होयसल वंश की राजधानी तो द्वार समुद्र इसका सही आंसर हो जाएगा, द्वार समुद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर टेन कि गंगों की प्रारंभिक राजधानी क्या थी? गंगों की प्रारंभिक राजधानी वो हो गया आपका कोलर, इसका सही आंसर हो जाएगा गंगों की प्रारंभिक राजधानी। चौथी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी?
तो कनिष्क इसका राइट आंसर हो जाएगा, कनिष्क। क्लियर है, कनिष्क इसका सही आंसर हो जाएगा। इलेवन के बाद ट्वेल्थ देखिए कि पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन थे? पृथ्वीराज रासो की रचयिता कौन है? क्लियर है, तो सही आंसर हो जाएगा आपका चंद्रवरदाई। चंद्रवरदाई इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि शाक्य दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? शाक्य दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? तो कपिल मुनि इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत कब आया था? चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत कब आया था? तो 630 से 644 ईस्वी के बीच भारत आए थे, 630 से लेकर के 644। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 15, समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको विक्रमादित्य भी कहते हैं, जो कि समुद्रगुप्त के उत्तराधिकारी थे। अगला क्वेश्चन देखिए कि जैन धर्म के दो संप्रदाय कौन-कौन से थे? तो जैन धर्म के दो संप्रदाय थे, सम, आ, श्वेतांबर और दिगंबर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैन धर्म के दो संप्रदाय श्वेतांबर और दिगंबर थे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि आग का आविष्कार किस काल में हुआ था? तो पूरा पाषाण काल में आग का आविष्कार किया गया था, जो कि पत्थरों को स्पार्क करके घिस करके प्राप्त किया था। ठीक है, तो आग का आविष्कार जो है वो पूरा पाषाण काल में किया गया था। नेक्स्ट है देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे अधिक पूरी पूर्वी पुरास्थल, तो सबसे अधिक पूर्वी पुरास्थल अगर देखा जाए तो मेरठ जो कि उत्तर प्रदेश में है, कहाँ पर है? आलमगीरपुर में। क्लियर है, आलमगीरपुर जो कि मेरठ में है आपका यूपी में, उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है कि ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? तो ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी जो है वो सरस्वती, सरस्वती नदी को कहेंगे। और लास्ट क्वेश्चन देखिए कि गहड़वाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गहड़वाल वंश के संस्थापक थे चंद्रदेव। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।